जहीं दोस्तों क्या हल चाल तो गाईज आज मैं एडिट करेंगे कैशो सिटी एक्स 9000 इन के अंदर ओल्ड बैंजो सबसे पहले आप इस टोन को सुन लिजिए उसके आद हम इसको एडिट करना सीखेंगे जाएज कुछ इस प्रकार का हमारा जो बैंजो है ओल्ड प्रकार का प्रे होता है यह आप चाहो तो परदेशी परदेशी सोंग के फास्ट पार्ट में भी प्ले करता है इस बैंजो को एडिट करने के लिए आपको टोन नमबर चाहिए 666 बैंजो जी के नाम से मिल जाएगी अब उस बैंजो में इस बैंजो में गाईज आपको एक एफेक्ट मिल रहोगा जो कि हमारा DSP से लगा हुआ है वाई इसको एडिट करने के लिए आपको फंक्सिनमें को लोग प्रेस करके रखेंगे 666 नमबर वाली टोन को 666 नमबर टोन को लेने के बाद फंक्सिनमें को लोग प्रेस करके रखेंगे इसके बाद 3 नमर से आगे करिंगे आता ही राटाए नमसा जूम करके दिखा देता हूं लिली टाइम िएट ती नमर से आगे आएगे हाँ आप डाता है कट आ इसमेट नमль पर रहे गा वार Hammand has two नमराthING day number करेंगे आप डाता है रेजानाएंस यह भी इन नमर्प्र्ट कारेंगे बाइब डैप्ट जो है सेंटीफन पर यहां से आप करस्कते अरो कि से आगे जाएंगे त्रीद चीन मर्ए जो यह आपका सैंटीफन मर्पर्ढे sãowszy टीले ६ D कि जो आहिए रहेगा त Choruses andом हमने 40 रखा हुआ है आगए आएगे आएगे आप राता है इसमें 0-0-0 इसमें हमने कोई भी डेले यूज नहीं किया है हलांकि इसमें हमने Relay Time डाला हुआ लेकिन डेले नहीं यूज गया है तो आप इसको 0 रखें अब आगे आएगे, यहाँ रहता है सबसे main DSP, तो DSP को हम यहाँ से वैसे default off रहती है हमारी, यहाँ से यहाँ से लेकिन इस से जो हमारा sound है, mono के रूप में रहता है, या नियुक्त सिंगल में आता है, तो हम इसको on करेंगे यहाँ से, और फिर 6 नमर से 3 नमर से प्रेस करेंगे तो आपने जो DSP नमबर है 456 नमर पर रखना है जैसे देखिए आप यहाँ पर अलगलग प्रकार की DSP नमर मिलेंगे तो आपने घुमा फिराके यहां से 400 जो भी हमने डेफॉल्ट रखा है 456 यानि 456 नमर पर इससे आपका जो साउंड है लेफ्ट टाइट थोड़ा सा जाएगा इतना होने का अधा आपका जो बैंच जो है इस प्रका जो आपका साउंड है बन जाएगा इसके बाद आप चालमर नमर से एग्जिट करें फिर से यहास एक्जिट करके फिर से यहास फिर से यहास तो अभी आपका जो टोन है सेम में तरह बन जाएगा तो आप इसको अपने हिसाब से कहीं भी यूज कर सकते हो जिस प्रकार से हमने यूज किया है झालमर नमस्वर्ण और से और से वे से यहास